नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Bihar civil court भर्ती लेटेस्ट अपडेट में। दोस्तों कैसे आप सभी, उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। आज Bihar civil court भर्ती से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट जारी की गई, जिसमें साफ निर्देश दिया गया है कि Bihar civil court भर्ती एग्जाम डेट कब तक निर्धारित किया जाएगा। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको Bihar civil court भर्ती से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट बताने वाले हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि Bihar civil court भर्ती का एग्जाम कब तक जारी किया जाएगा, एग्जाम से पहले Bihar civil court भर्ती एडमिट कार्ड कब तक जारी किया जाएगा, Bihar civil court भर्ती एडमिट कार्ड जारी होने के बाद एग्जाम जब शुरू किया जाएगा तो कितने शिफ्ट में शुरू किया जाएगा। दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से आपके सभी सवालों के जवाब मिलने वाले हैं। तो दोस्तों अभी हमारे चैनल Sarkari RNA को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए और वीडियो को पूरा देखिए, तभी आपको संपूर्ण जानकारी मिल पाएगी, क्योंकि आज का यह वीडियो Bihar civil court भर्ती से संबंधित महत्वपूर्ण होने वाला है। Bihar के civil court में क्लर्क, चपरासी, स्टेनो और कोर्ट रीडर के सात हज़ार छः सौ बानवे पदों पर भर्ती के लिए एग्जाम डेट की तारीखों का ऐलान जल्द होने वाला है। विभिन्न मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक Bihar civil court भर्ती का जो एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा वो लगभग आठ से नौ मार्च के मध्य जारी किया जाएगा। मतलब दोस्तों Bihar civil court भर्ती का जो एग्जाम की तारीखों का ऐलान किया जाएगा वो लगभग दस से लेकर पंद्रह तारीख के मध्य शुरू किया जाएगा। Bihar civil court भर्ती में जितने भी अभ्यर्थियों ने ऑनलाइन आवेदन किया है वो अपना आधिकारिक वेबसाइट Bihar civil court भर्ती dot G O V dot in पर जाकर अपना एडमिट कार्ड एक हफ्ते पहले डाउनलोड कर सकते हैं। मतलब दोस्तों Bihar civil court भर्ती का जो एग्जाम शुरू किया जाएगा वो मार्च माह में शुरू किया जाएगा। Bihar civil court भर्ती एग्जाम शुरू होने पर अभ्यर्थियों को कुछ खास निर्देश का पालन भी करना होगा। मतलब दोस्तों Bihar civil court भर्ती में आपको एडमिट कार्ड, आधार कार्ड और एक फ़ोटो लेकर साथ लेकर एग्जाम में जाना होगा, तभी आप Bihar civil court भर्ती एग्जाम दे पाएंगे। Bihar civil court भर्ती एग्जाम होने के बाद मतलब दोस्तों Bihar civil court भर्ती में क्लर्क के जो तैंतीस सौ पच्चीस पद निर्धारित किए गए हैं। इसी तरह बात करें स्टेनोग्राफर के, तो स्टेनोग्राफर के एक हज़ार पाँच सौ बासठ पदों को भरा जाएगा। कोर्ट रीडर की बात करें तो एक हज़ार एक सौ बत्तीस पदों को भरा जाएगा। Bihar civil court भर्ती में क्लर्क, स्टेनोग्राफर, कोर्ट रीडर भर्ती का जो एग्जाम शुरू किया जाएगा वो एक साथ ही शुरू किया जाएगा। ये एग्जाम सीबीटी के माध्यम से आयोजित की जाएगी। मतलब सबसे पहले आपको ऑनलाइन परीक्षा देना होगा, जो कंप्यूटर पर आधारित परीक्षा होगी, जो बहुविकल्पी माध्यम से शुरू किया जाएगा, जिसमें से आपको ऑनलाइन माध्यम से एग्जाम देना होगा। जितने भी अभ्यर्थी ऑनलाइन माध्यम में एग्जाम देंगे, अगर वो सफल होंगे तभी उनका सिलेक्शन Bihar civil court भर्ती में किया जाएगा। Bihar civil court भर्ती में सिलेक्शन होने के बाद अभ्यर्थियों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया के लिए बुलाया जाएगा। मतलब दोस्तों Bihar civil court भर्ती का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया में सभी अभ्यर्थियों को उपस्थित होना होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया रिजल्ट अनाउंस होने के लगभग एक मंथ बाद शुरू की जाएगी।
डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया में आपके सभी शैक्षिक योग्यता एवं प्रमाण पत्रों का सत्यापन आयोग के मध्य किया जाएगा। आयोग की टीम आपके सभी दस्तावेजों का सत्यापन करती है। जैसे ही किसी भी दस्तावेज का सत्यापन अगर गलत पाया जाता है तब आपकी ज्वाइनिंग प्रक्रिया Bihar civil court भर्ती में रोक दी जाएगी। मतलब दोस्तों, Bihar civil court भर्ती एग्जाम देने के बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया के लिए बुलाया जाएगा। इसलिए दोस्तों अभी से आप लोग अपना डॉक्यूमेंट क्लियर रखें। जैसे ही Bihar civil court भर्ती का एग्जाम पूरा हो जाएगा उसके बाद रिजल्ट की घोषणा की जाएगी और रिजल्ट का अनाउंसमेंट होने के बाद एक से दो मंथ के मध्य Bihar civil court भर्ती में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया के लिए बुलाया जाएगा, जहां पर आपके सभी डॉक्यूमेंट का सत्यापन आयोग के टीम के द्वारा किया जाएगा।